सब्सक्राइब कीजिए दा अमित पांचल चैनल को और इस बेल आइकेन पर क्लिक कीजिए सबसे पहले लेटस्ट टेक्निकल वीडियो पाने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं अमित और आपका मेरे चैनल दा अमित पांचल में फिर से सवगत है तो मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने यूटूब के जो ऑफिशियल एप है इसमें किस तरीके से इस शियर्ड बटन को ओन कर सकते हैं यह बटन आपके फोन में आपके यूटूब के एप में नहीं आ रहा होगा इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया है तो प्लीज मेरे इस वीडियो को ध्यान से देखते रहिए अगर आपको भी बी स्टेप मिस करेंगे तो यह साइध बटन आप अपने यूटूब के एप म का बटन आ रहा है तो मैं आपको लिएवर्ज़न को डाउड कर लें देकिए मैं बजय यूज कर रहा हूं वर्जय को अपने फोन में डाल लीजए ऑप फिर से आते हैं YouTube में अपडेट करने के बाद ये वाला बटन फिर भी आपके फोन में नहीं आएगा क्योंकि ये डिपेंड करता है लिंक पर जब मैं आपको लिंक अपना इन्विटेशन लिंक सेंड करूँगा तब आप उस इन्विटेशन लिंक को क्लिक करोगे तब आप इस मतलब तब आपके फोन में ये शियर बटन आएगा देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ ये किस तरीके से बड़ करता है यहां पर आ रहा है एड़ कॉंटेक्ट और इन्विटेशन लिंक ये लिंक है तब मैं ये लिंक किसी को भेज़ दूँगा और वो इस लिंक पर क्लिक करेगा तो वो मेरे जो ये 26 उपर कॉंटेक्ट लिखे आ रहे हैं वो मेरी इस लिस्ट में आ जाएगा तो यहां पर 27 आ जाएगे और उसके यूटूब के एप में भी ये शेर्ड बटन आ जाएगा ओके गई तो मैं सबसे पहले इसका फीचर बता देता हूं ये वर्क कैसे करता है फिर उसके बाद मैं बताओंगा कि आप इस को किस तरीके से अपने यूटूब के आप में ला सकते हैं देखिए अब जैसे यहां पर कई सारे ये चैट इस ये मैंने इन से बात की जैसे ये साहिल खान है ओके तो देखिए अब यहां पर लेखा आ रहा है यू आ नौ कनेक्टेड विस शाहिल खान शेर्ड आ वीडियो और आ मैसेज तो गेट स्टार्टेड मैं तो यूटूब चैनल है इसलिए देखिए मैंने यहां पर आइकन आप में आ जाएगा मैं प्लस वाले साइन पर टैप करता हूं और अब देखिए मैं इसको इसके साथ अपनी वीडियो को शेयर करता हूं तो मैं अपने यहां पर दामित पांचल सर्च करूंगा यह पूच रहा है सर्च इंट फोर दामित पांचल मैंने किया जैसे हाल फिल इड़ी हो और अप इस तरीके से यह चैट उसके पास सली गई है अब वह जैसे इस पर टैप करेगा तो यह वीडियो यहां की यहां ही चालू होने है लग जाए कि तो अब इसका फायदा ही होगा कि इस तरीके से गाइज आप अपने वीडियो के वीव तो बढ़ाई सकते ह अब बात आती है दूसरी कि अब इस बटन को कैसे लाया जाए अब मैं वो आपको दिखा देता हूँ देखिए मैंने क्या किया हुआ है अपना जो ये चैनल है था अमित पांचाल इसके अबाउट में एक बटन एड कर दिया है मतलब इन्विटेशन लिंक डाल दिया है जिन तो ये बटन चाहिए हो शिर बटन प्लीज अप इस गैट शिर बटन ऊन यूटूब एप इस वाले बटन पर टैप कर देए देखिए तब मैं टैप कर रहा हूं तो इसपर लिखा रहा है पिपोल वह रिसीट इस लिंग जो भी बंदे इस लिंक को रिसीव करेंगे वह थो मैं दूसरा अकाउंट ओपन कर लेता हूं जैसे ही टेक न्यूज नेम से एक अकाउंट है देगे यहां आप देख पा रहे हो टेक न्यूज लिखा रहा है इस वाले अकाउंट में यह नीचे बटन नहीं आ रहा है हों ट्रेंडिंग सब्सक्रिप्टन लेकिने से शेयर बटन का नहीं आ रहा है तो ऐसे ही वो शेयर बटन आपके फोन में भी नहीं आ रहा होगा तो आप क्या करें दा अमित पांचाल मेरे चैनल को सर्च करें search करने के बाद मेरे channel के about tab में जाएं और about tab में नीचे यीचे get shared button on YouTube app इस पर tap कर दें देख इसके बाद यहाँ पर रहा है invitation from यह invitation कौन दे रहा है यह मैं दे रहा हूं जैसे की the amitpancal accept the invitation to start sharing videos with the amitpancal on YouTube and you are currently signed in as tech news और फिर नीचे bracket में इसकी email ID दी हुई है तो वो मैंने hide कर दिये जैसे ही आप accept पे दबाऊगे तो देखी यहाँ पर जाएगा invitation from the Amit Pancal accepted जो मेरा अपना account है दा Amit Pancal वो automatic update हो जाएगा मतलब accept हो जाएगा अब आपको क्या करना है दुबारा back आईए और बस एक बार refresh कीजिए देखे अब यह नहीं आएगा तब तक मैं अपना account पर इसको एक बार open नहीं कर लूँगा तब तक यह नहीं आएगा आपने यहाँ से invitation बेद दो गया अब मैं दुबारा से अपना account open करता हूँ दा Amit Pancal वाला ओके देखिए view contact में देखिए 27 contact हो गए और देखिए यह tech news नेम से आ रहा है you are now connected यह connected हो गया अब इसका मतलब क्या है अब यह मेरे साथ यह connect हो गया तो यह जो भी channel होगा अब उसके भी app में shared button आ रहा होगा देखिए यह नीचे इसके में shared button आ गया है आ रहा है यह आ रहा है देखिए दा अमित पांचाल you are now connected इस तरीके से आपके में यह button आ जाएगा सिर्फ इसमें एक single contact है जो कि मैं ही हूँ यह मैंने एक demo account बना के आपको समझाया है तो गया इस तरीके से आप अपने youtube के app में shared button को ला सकते हो guys अगर आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो को like करें और मेरे चैनल को subscribe करें like इसलिए करें जिससे कि मुझे पता पढ़ता है कि आपको यह वीडियो पसंद भी आ रही है नहीं आ रही है और इसी तरीके से मैं आपके लिए दूसरी वीडियो भी लाता रहा हूँ तो thanks and good bye